Hi everyone, so, आज इस वीडियो के अंदर, हम बहुत ही जादा important topic discuss करने वाले machine learning के अंदर, है ना? अब यह topic मैंने super important questions के अंदर discuss किया हुआ है, and top 20 questions के अंदर भी discuss किया हुआ है, सो इसके chances बहुत जादा high है अब मैं वदा देता हूँ कि यार देखो actually मैं वीडियो हो सकती है कि थोड़ा जाद लंबी बने ठीक है बट जो आपका main concept है कि आप ये वीडियो देखने के बाद तीन questions all कर सकते हो अगर तीन इसी type के questions possible हुए जो topic है आज इस वीडियो के अंदर जो आपन discuss करने वाल है first one is your activation function second one is your types of activation function ठीक है types of activation function और इनका जो parent है मतलब जहाँ से question arise हुआ था artificial neuron network ठीक है तो ये तीन questions अगर इनमें से कुछ भी आता है so आपका explanation activation neuron network से लेके types of activation function पे एंड होना जीए ठीक है बहुत ही famous question है type of activation functions कितने type के activation function possible है वो एंड कौन कौन से activation function सबसे जादा used में आते हैं वो ठीक है तो आज इस वीडियो के अंदर सिर्फ एक वीडियो के अंदर आपको ये तीन से चार तरीके की questions आप अराम से solve कर सकते हो अगर आपको एक concept पूरा अच्छे से समझ में आ गया तो एंड में अपने इंड से full try करूँगा जिसको पता नहीं मशीन लेनिंग का कोर्स है चला है ट्रून जैंके वीडियो के लिए जो भी students है ट्रून जैंके वीवर्स जो है उनके लिए machine learning का कोर्स है ट्रून जैंके वीडियो के अंदर आपको सब मिल जाएगा playlist का link description में same for computer network so अगर आप लोग interested हो तो या computer network का भी कोर्स follow कर सकते हो तो start करते हैं सबसे पहले अपन जानते हैं कि activation function क्या होता है ठीक है अब देखो activation function जानने से पहले अपन थोड़ा सा आगे चलते है artificial neuron network भी ठीक है जो ANN लिखा हुआ so artificial neuron network से पहले आपने start किया होगा तो BNN biological neuron network ठीक है जैसे कि human brains है ठीक है neurons किस तरीके से वो हो रहे हैं तो वही से relate होके artificial neuron network बना हुआ है वट यार अपन activation function क्यों बढ़ रहे हैं वो बताओ भया देखो मैं थोड़ा सा आपको हलक आसा introduction देता हूँ artificial neuron network के बारे में हलक आसा जितना mandatory से वो उतना बताऊंगा ठीक है time waste नहीं करूँगा मैं को बता है सब्सक्राइब एक्तम last moment में पढ़ रहे हैं तो यार ऐसा नहीं होना चाहिए किसी का भी time waste लगना चाहिए ठीक है सो सीथे बताते है activation neuron network में ऐसा क्या हो गया था कि हम activation functions या उसके tabs पढ़के इसकी problem को solve कर रहे हैं तो यार ऐसा है कि artificial neuron network जो है ANN इसमें ऐसा था कि यहाँ पर आप inputs जो भी inputs होंगे different, different, x1, x2 करके ऐसे-ऐसे inputs होंगे up to xn सो हर एक input के लिए कुछ weight होगा w1, w2 करके wn तक ठीक है सो और यहाँ पर क्या होगा कि आप जितने भी inputs दे रहे हो और हर एक inputs के बाद यहाँ पर एक क्या होगी एक यहाँ पर क्या बनेगी hidden layer बनेगी उसके बाद आपका output produce होगा यह बहुत गंदर diagram बना है बट roughly बता रहा हूँ मैं जो short में जितना important है वो बता रहा हूँ ठीक है हम artificial neuron network जो use कर रहे थे उसमें यही थाना input given हो रहे थे और कुछ input के weights थे और hidden layer की help मतलब उससे फिर अपना क्या generate हो रहा था output generate हो रहा था hidden layer क्या help करते में hidden layer आपकी जो problems उसको solve करने का try करते मतलब जो भी input में given है जो भी weight है उनका summation करके आपका output produce करते है तो यह working थी ANN की artificial neural network की बट यहाँ पर क्या हो रहा था जो output produce हो रहा था उसकी range बहुत high जा रही थी up to infinite जा रही थी अब यहाँ पर infinite range तक आपका output जा रहे है so आप output कैसे दोगे machine learning क्या produce करती है यह output produce करती है ठीक है इस अभी को पता है lecture number one से अपने सीख्या आ लिए ठीक है अब infinite range तक आपका output जा रहा है so आप कैसे बता पाओगे किसी भी मतलब जो भी जिसका output वो देखना था या फिर समझ रहे हो जिसने input given किया था और weight कुछ given किया था और आप वो expect कर रहा था कि machine learning algorithm की help से वो output produce कर दे बट यार ANN तो उसमें infinite output तक produce कर सकता है so इसको इस output range को कम करने के लिए या फिर इस output range को एक valid range लाने के लिए हम यूज करते है activation functions का अब बात clear है जितना needed था मैंने उतना ANN बता दिया ठीक है एक diagram है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि हर एक input x1 input, x2 input ऐसे xn input होंगे ठीक है xn input होंगे सभी के कुछ-कुछ weights given होंगे w1, w2, wn तक फिर यहाँ पे hidden layer आ जाएंगी जो आपस में interrelated, interconnected होंगे एक दूसरे से then produce कर देंगी output ठीक है बट artificial neural network में जो output की range आ रही थी वो infinite जा रही थी अब infinite output तक आप बता नहीं पाओगे valid output तो होगा नहीं सो इसी को valid output reduce करने के लिए हम यूज करते हैं activation function का सो भाई, activation function अब clear होता है ठीक है artificial neural network clear होता है क्या दिखकत थी artificial neural network दिखकत थो नहीं कह सकते है बट हाँ इसमें जो output की range थी वो बहुत ही जादा high थी ओके सो एक बाद definition पढ़ते है activation function की ये एक तरीके की definition कहलो otherwise just read करो automatic समझ में आएगा ठीक है definition कह सकते है उसको अभी मैं आगे और अच्छे से बताऊँगा ठीक है in artificial neural network an activation function is one that outputs a smaller value for 10 inputs अगर तुम input बहुत छोटा दोगे तो उसका output भी क्या होगा छोटा होगा ब्लू में अगर रखा है अगर तुम input high दोगे तो उसका output threshold के लिए match कर जाएगा and a higher value of its inputs are greater than a threshold अभी threshold है क्या चीज़ अभी समझते हैं अभी समझेंगे सब चीज़ समझेंगे टैंशन मतलो इसका मतलो यह है क्यार activation function इस तरीके का एक function होने वाला है activation function इस तरीके का function होने वाला है जिसकी health से अपना क्या होने वाला है कि अगर कोई input बहुत छोटा देगा तो उसका output भी smaller बनना है अगर कोई higher value output दे रह तो वो भी एक threshold value होगी कोई भी एक threshold value होगी उससे ज़्यादा उसकी value चली जाएगी अब threshold value क्या है वह बताओ चलो यार अब इस पर थोड़ा सब discussion करते हैं threshold value पर या फिर threshold पर threshold यह है कि अब types of activation पढ़ोगे types of activation function पढ़ोगे so हर अलग-अलग activation function का एक नएक threshold value होगी ठीक है अब threshold value एक ऐसी value होती है जिससे कि आप यहाँ तक पता कर सकते हो कि उसकी max to max range क्या जा दिये और उसका graph plot कैसे हो रहा है so that कि उसका output आप मतलब बता सको valid output generate कर सको समझ गया क्या हुआ क्या हुआ क्या नहीं हुआ सबसे बहले यही पर basic बता देता हूँ हलका सा activation function से पहले artificial neuron network में जान लेते हैं artificial neuron network में अपनी range बहुत जादा high range हो गई थी so high range यह फिर infinite range को valid range में लाने के लिए अपन यूज़ करते है activation functions का अब activation functions में आपने देखा अगर input दो तरीके का possible है अगर input बहुत छोटा है यहनो अगर input बहुत छोटा है tiny है एस्या का output भी क्या होने वाल है छोटा होने वाल है clear हो देबाद अगर input बहुत जादा high होने हो अगर input high given है सो उसका जो output है, वो भी threshold value से greater होने वाला है, अब threshold क्या है, वो समझते हैं, देखो हर एक चीज़ के लिए, जो types of activation function, अभी आपने activation function पढ़ लिया, ठीक है, उससे पहले ANN पढ़ लिया था, artificial neural network, artificial neural network, activation function पढ़ लिया, अब threshold value समझेंगे, तो जब threshold value समझने के लिए, आपको types पढ़ने पढ़ेंगे, activation functions के, activation functions के जो types हैं, अलग-अलग, बहुत साथ तरीके के, जो famous होंगे, वो बता दिये जाएंगे, ठीक है, क्योंकि जो point of point आप लिख सको, point to point, and आपकी कही मार्ग, deduct ना हो, वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो activation neural network, sorry, activation function नहीं, artificial neural network को आने के लिए 20-25 में लगते हैं, बट आपका काम का कहिता है, सिर्फ 2-5 मिनिट का, जो मैंने explain कर दिया, ठीक है, उसको आप अपने words में लिख सकती हूँ, जो मैंने बता दिया, कि उसकी जो range होती है, output की वेरी-वेरी हाई होती है, एक diagram बता दिया, कि input given है, weight given है, स्वाब आले diagram बना सकते हो, artificial neural network में, activation functions का काम क्या, समझ गया, छोटा input गया, दिया, तो output छोटा है, अगर higher input दिया, तो threshold value से greater output चलियागा, उसका, ठीक है, यह होगे activation function, अब threshold value समझने के लिए, अपन types of activation functions पढ़ रहे हैं, अब यह जो types of activation functions है, बहुत तरीकिक है, बट जैनुवन 2 से 3 है, 3 या 4 कहलो, चलो 4 हो, पढ़ा दूगा एक बार, ठीक है, अब ऐसा है कि threshold value एक, ऐसी value होती है, जहां से आपका output जो है, मतला आपको देखने लग जाएगा, सताही तरीके से देखा जाएगा, अब हो सकता है कि आपकी जो values हैं, या तो positive है, या तो negative है, so इनके लिए क तो output उसने बता दिये, बहुत ही छोटा होने वाला है, बट higher value जो, प्लस वाली value है, positive values है, जो values positive है, x greater than 0 है, उन पे कुछ न कुछ ऐसा मतलब जाएगा, ऐसा value जाएगा, जो कि threshold से greater होगा, तो यहीं पर आप thresholds find कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, बात clear हो गई, activation function समयल लिया, अपन ने, artificial neuron network समयल लिया, कि अपन artificial neuron network में, why we use activation functions and types of activation functions क्यों पढ़ रहा है, clear है, इसकी range बहुत जादा high थी, उस range को, या फिर उस output को, अपन एक valid range में convert करने के लिए, activation functions और उसके types देखते हैं, ठीक है, अब यह समझ गया, कि activation functions में, अगर आपने input बहुत छोटा दिया, tiny input दिया, तो उसका जो output होगा, वो भी क्या होगा, smaller value होगी, बट अगर higher value आपने दे दी, तो उसका जो output है, वो threshold value से थोड़ा सा बढ़ा होने वाला है, समझे, clear है, clear है, अब activation function दो तरीके का है, ठीक है, activation function दो तरीके का, first one is your linear activation function, second one is your non-linear activation function, अब भाया न blue color mark कर रखा है, non-linear पर, so इसका मतला पर कुछ तो important होगा, obvious ही बात है, non-linear important है, and इसी के ही types given देखे जाएंगे जादा तर, और यही पूछते है, अगर आपको activation function linear वाला given है, so इससे क्या होगा, कि non-linear पर ही convert हो जाएगा, ठीक है, जो algorithm है, machine की, वो non-linear पर ही चली जाती वा जो types हैं, वो सिर्फ non-linear के ही पढ़े जाते हैं, खास कर engineering degree में, ठीक है, machine learning सभी को पता है, बहुत बड़ी ब्रांच है, computer science की कह सकती हो, computer science नहीं भी गळा तो आपको पता है न, ML, AI, AI, ML बहुत बड़ा चीज है, ठीक है, तो AI, ML में से जो ML है, वो बहुत ही, ठीक है, सभी क है, सो उतना ही पढ़ते हैं, फालत में time waste नहीं करते हैं, जो exam में आना भी नहीं है, समझ में आई बात, सो यह नहीं आएगा, है इने topic आपके से level, यह है, तब भी इसका आप लिखोगे, अगर types of activation पूछ लिया, तो आपको यह लिखना तो पड़ेगा, और इसका एक graph बनत बनेगा, इसमें भी one power x, y की, इसमें भी x की one power है, तो मतलब कि y 1 से बढ़ रहा है, तो x भी directly proportional है, है न, x बढ़ेगा, तो y भी बढ़ता जाएगा, इसका कहने का मतलब यह है, जहाँ-जहाँ x बढ़ रहा है, x x s a से बढ़ रहा है, तो y भी s s a स बढ़ रहा है, सो यह ज लीरे-ड इक्टिवीशंफ़शंस की अम्हrig लेजुशन फॉंक्शंस की हTech यह पिर अग्टिविशंफ़शंस प्रोहिव हो QA इनकी काफी ऐस्ची ए मतलब कहीं कहीं जगह पर सिचार या पाच चाइघी क्टिवीशंफिस्ट पॉर्ट इनकी त्इन चीज़े यूजे यूजओ होती है एक है त्चेन चीजह-ध सिह मॉइट फंक्शन एंफिह मॉश्यिवूषण दें सेंद वन इस धोल इस यूर न से भीन थाns यह यह अधिन है इस इसके अलावा कहीं कहीं लोग करते हैं स्टार्ट एक्टिविशन से नहीं करेंगे त्रिशोल एक्टिविशन से गल लेंगे त्रिशोल एक्टिविशन फंक्शन से गल लेंगे ओके और RELU जो अपन पढ़ रहे थे last में RELU जो है reactified वाला ठीक है ये वाला इसके बाद इसको ही एक modified कर देते हैं लीकी RELU पर तो वो भी अपन discuss कर लेंगे ठीक है इस तरीके से कोई कोई लोग पाच तरीके बताते हैं बट जैनुवन ज़्यादा तर पूछे जाने वाले तीन तरीके हैं अगर आब ये तीन भी लिखो गए तो more than enough है बट ठीक है पाच जो बता देंगे तो पहले जो लोग बोलते हैं या फिर जो famous है वो है Trishold Activation Function ठीक है Trishold Activation Function Trishold की spelling है भीड T-H-R-E-S-H-O-L-D Trishold Activation Function तो पहले इसको देखते हैं फिर Sigma देखेंगे ठीक है Trishold Activation Function जो जैसा जैसा मैं बोलती जा रहा हूँ वैसे वैसे लेखते चलो बहुत मज़ाएगा So Trishold Activation Function में अपने को देखो Trishold समझाना था इसलिए मैं ये Trishold Activation Function समझा रहा हूँ Trishold Activation Function में मैंने आपको वदाया है कि अगर जो X की value अगर जो dependent variable, independent variable पड़े हुए थे है ना previous lecture में आपने So वहाँ से आप इसको relate भी कर सकते हो अगर X greater than 0 हुआ तो कुछ function output produce करेगा अगर X की value ये क्या है? less than 0 है अगर X की value greater than और equal 0 है तो यहाँ पर कुछ output produce होने वाला है है ना अब यहाँ पर समझते हैं क्या चीज़ है अब यहाँ पने देखा था अगर जो input बहुत छोटा होगा तो output भी छोटा produce होगा तो threshold activation function में जो output produce होता है जब X की value छोटी होती होती तो stamp is 0 produce होता है और अगर X की value 1 या, sorry, X की value 0 या greater than 0 है मतलब positive value है तो यहाँ पर जो output produce होता है वो 1 होता है बहुत ही simple चीज़ है अब इसका अदब क्या होगा या, वो बताओ यह है कि भाई, जो non-linear के अपने पहला टाइप पड़ा वैसा तो आप sigmoid से लिखना चारू कर सकते हो कोई max आपके deduct नहीं होगे बट काफी बच्चे बोलेंगे फिर आपने threshold activation function नहीं समझा threshold activation function में कुछ नहीं है ऐसा function है जिसमें कि x अगर बढ़ता जा रहा है तो आपका जो function है वो भी बढ़ता जाएगा अपनने अभी वही देखाना है यार अपनने यही तो देखा definition में कि जो भी आपका activation function है वो बढ़ना चाहिए ठीक है जब higher value input हो रही होगी तो कुछ आपको क्या मिलेगा greater than threshold मिलेगा अगर smaller value होगी तो पहुँच छोटे से आपको output produce होगे तो वही है अगर x की value smaller है 0 से मतलब छोटी value है तो output 0 produce होगा अगर x की value greater than 0 है मतलब positive value था output 1 produce होगा अब इसका एक graph होता है जब x की value negative थी मतलब यहाँ वाली line है यह अगर x का और y का coordinate बना दिया जाए यह अगर x और y coordinate कर दिया जाए तो negative x क्या होगा यह जो origin है origin से इधर वाला part negative x होगा इधर वाला part ठीक है अभी समझते हैं तो इधर वाले part पे 0 है negative वाले part पे 0 है so it means it means it means it means जो graph होगा आपका अगर मैं इसको x काडिनेट कहता हूँ और इसको मैं y काडिनेट कहता हूँ अगर यह हो गया 0 यह 0 है ना यह point 0 है 0 gamma 0 origin है यह वाला जिसको मैं गोल मार रहा हूँ ठीक है color change करते है पहरे यह जो color change करते है यह जो point है इसमें x भी 0 है and y भी 0 है ठीक है 0 gamma 0 होता है है ना origin है इधर साइड की जितनी भी value है this is your negative x मतलब minus 1 minus 2 ऐसे से करके negative values होंगी ओके clear है अब यहाँ भी यह जो है यह क्या है 0 इसका मतलब output यहाँ पे क्या मिल रहा है 0 मिल रहा है negative x पे अपना output क्या मिल रहा था 0 मिल रहा था जब x greater than 0 था तो वहाँ पे output क्या मिल रहा था 1 मिल रहा था जब x positive है तो output 1 मिल रहा है मतलब यहाँ पर 1 लिखा है, X की सारी positive value, सारी positive value कहां से कहां तक होंगी, X की यहां से यहां तक होंगी, है न, तो यहाँ पर जो output produce होगा, 1 produce होगा, clear है graph, तो यह graph यह है, जब X की value negative है, so output produce होगा 0, जब X की value positive है, और produce होगा 1, यह है threshold activation function, और यह उसका graph, screenshot लिलो पढ़ा फ़र सब लोग, threshold activation function का यह graph है, yellow वाला output है, yellow वाला output है, मतलब X की negative value पर है, X की negative value पर, output मिल रहा है 0, X की सारी positive value, यह फिर equal 0 पर, output मिल रहा है, वह है, ठीक है, clear है बात, अब आगे बढ़ते है, threshold activation function हमें लिए भया, अब पढ़ते हैं, sigmoid, sigmoid function, ठीक है, sigmoid function का भी आपको graph बनाना पढ़ेगा, ज़ा अपने threshold activation function पढ़ा था, तो उसमें जो function देखा था, अपने X का, वो ऐसा था कि, अगर X less than 0 है, अगर X less than 0 है, less than equal हो गया था हूँ, अगर X negative है या less than 0 है, तो odd properties होगा 0, अगर X greater than 0 है, या greater than या equal 0 है, तो odd properties होगा 1, यह अपना function था, threshold का, अब sigmoid में भी अपना एक function होगा, अपने ये function की बना रहे हैं, भाई या ये बदा तो, अपने जो graph देखा था अभी, threshold का, वो अपने graph क्यों plot हिया था, जो graph plot हिया था ना, देखो, X पर ये था, मैं आपको इसलिए बदा रहा हूँ, कि आपको कभी भी confused नहीं होगा, and आप जो answer लिखके होगे, full marks ले गया होगे, इसलिए ऐसा बदा रहा हूँ, negative की सारी X की value पे, output produced था 0, positive की सारी value पे, output produced था 1, तो ये आपको graph बन गया, ठीक है, और यहाँ पे, ये होगे, clear है, अब अले function, मतलब ये जो function था, f of x, 0 और 1 पे, 0 और 1 output produce कर रहा है, positive और negative value पे, ये negative value है, X की, ये X की positive value है, ये अपन graph बना की रहा है, ये function हम क्यों block कर रहा है, क्यों हम activation functions का type बढ़ रहा है, इसलिए बढ़ रहा है, कि जो infinite values जा रही है, जो infinite value जा रही है, यहाँ कहीं infinite, infinite value जा रही होंगी है, ये यहाँ negative infinite जा रही होंगी, ये जो infinite value है, उसका भी तो आउटपूट देखोने हैं, उसका आउटपूट भी 0 होने हैं यहाँ पर, अगर positive infinite है, उसका आउटपूट क्या होने है, 1 होने है, so भाई, output valid नहीं हो गया, output defined नहीं हो गया, यहीं तो देखना चाहा रहे थे हैं अपन, जो infinite, artificial neural network में आपको infinite output मिल रहे थे, या हो सकता, minus infinity मिल रहे हैं, plus infinity मिल रहे हैं, so उससे related, आप ऐसा कोई बता नहीं पा रहे थे कि यार यह genuine output है या valid output है कि नहीं, but आप इन activation functions के type से, त्रिशोल activation functions से आप यह बता पा रहे हो कि, अगर negative value है, input में कोई सी भी x की, x से negative है, तो उसका output 0 होने वाला है, भाले हो negative infinity हो, यह फिर उससे थोड़ा सब पहले कि यह हो, और ऐसी ही आप यहाँ बता पा रहे हो कि positive values की x में 1 output प्रेटी जोर हो, मतलब कि आप एक valid range बता पा रहे हो, valid range बता पा रहे हो, very, very, very important, ठीक है, यह main काम है, अब अब बढ़ते हैं, sigmoid था, so अपने भी पीछे दिखा था, तो graph बना लेते हैं, graph का screenshot ले ले लेना, यार सब लोग, ठीक है, so यह तो हो गई, x curve, x coordinate, यह हो गई, y coordinate, curve नहीं, coordinates, तो यह x और y coordinates हो गए, अब यहाँ पे जो graph बनेगा, वो कुछ ऐसा बनेगा, अब यह origin से जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, यह फंक्शन है, f of value रखके देखो, है न, यहाँ पर अगर आप value रखोगे, तो यहाँ पर output आपको 0 मिलेगा, and यहाँ पर output आपको 1 मिलेगा, ठीक है, यह एकदम, मतलब coordinate वाला नहीं है, क्योंकि coordinate इसका यहाँ पर होना चाहिए था, और यह जो, बीच में जो midpoint होगा, वो midpoint होगा, 0.5 वाल ठीक है, इतना आपको clear होना चाहिए, clear है, अब यह जो sigmoid है, sigmoid क्या रता क्या है, sigmoid function का का क्या है, यह वैसे sigmoid function का graph हो गया function, जो था वहाँ से, screenshot लेना हो, तो ले लो, एक सेकंड रुख जाता हूँ मैं, तो अब समझता है, देखो, जो function था sigmoid का, वो यह है, 1 upon 1 plus e to the power minus x, इस से related अपन ने अभी graph plot किया था, अब जो graph था, उसकी जो highest value थी, वो 1 थी, और lowest value थी, 0.5, तो बीच की जो value होगी, 0.5 होगी, 0.5 बीच की value, जो है, यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि PDF में shape नहीं आपाया, अब डाग्राम नहीं आपाया, अब डाग्राम नहीं आपाया, डाग्राम मैंने बता रही आपको, ठीक है, तो उसका जो center है, वो क्या है, 0.5 क्योंकि, एक value 0 पे है, एक value 1 पे, एक value 1 पे, तो बीच म 0.5 से जादा है, यह 0.5 है, तो वो आपको return कर देगा true, अगर 0.5 से कम है, तो return कर देगा false, क्योंकि इसका graph है, वो देखो, graph ऐसा कुछ है, ऐसा, ठीक है, यहाँ पर 0.5 है center, 0.5 से जितनी भी value है, वो सारी positive x की value है, यहाँ पर देखो न, color change करना पड़ेगा, यहाँ पर द positive x के लिए उपर जा रहा है कर, negative x के लिए नीचे जा रहा है, so 0.5 से अगर ज़्यादा values होती है, so उस situation में, उस situation में जो इसकी probability है, वो true की probability है, दूसरी situation में false की probability है, clear होगी, बात clear होगी, है न, so I think a sigmoid समझ में आ गया, है न, इसमें ज़्यादा नहीं है, बच्चे ज़्यादा था, threshold का, ठीक है, वो direct question आएगा, दूसरा type में ज़्यादा है, activation का, direct question आएगा, तो उसमें आपको threshold के बारे में लिखना है, range लिखनी है, 0 से 1 की बीच की range है, threshold की भी, है न, okay, समझ गया, तो यह लिखना है, and इसका लिखना है, sigmoid का, समझ गया, okay, तो यही है सब चीज, जो, जो range है, curve है, functions है, यह लिखना है, और sigmoid function, बहुत ज़्यादा use होगा, अगर आप आगे की question solve करते हैं, निवारी कलपे, ठीक है, तो यह simple से चीज़ है, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, जो important है, थोड़ा सा modified, sigmoid कह सकते हो, 10H को, 10H भी गया, एक तर सोरी, F of X नहीं होगा, आप 10H भी होगा, 10H of X, है न, hyperbolic function है, is equal e की पावर x, minus e की पावर minus x, अपन e की पावर x, plus e की पावर minus x, उपर minus है, नीचे plus है, ठीक है, यह screenshot लेना है, तो लेलो, तो यह काम का है, 10H का hyperbolic function, अब इसका जो graph है, वो बता देता हूँ, देखो, जो लिखा हूँ है न, यह आप लोग पढ़ते चलो, कुछ नहीं चीज़ नहीं है, जो जो मैं लिखा हूँ है, वो आपको explain नहीं कर रहा हूँ, कोई ऐसा कुछ नहीं छोड़ रहा हूँ, ठीक है, ओपर sigmoid का भी मैंने वही बता दिया था, कि range range जो जो important है, ठीक है, तो इसक क्या होगी, minus 1 से plus 1, और ध्यान दो, इसका जो middle point होगा, वो 0 ही होगा, क्योंकि minus 1, plus 1, by 2 किता होता है, 0 ही होता है, तो average value क्या है, 0 ही है, ठीक है, sigmoid में average value किती थी, 0.5 थी, क्योंकि यहाँ पे lower value 0 थी, highest value 1 थी, बट इसमें lower, minus 1 है, higher 1 है, तो इस से आपने होगा बाता चल के लिए कि जो इसकी range है, minus 1 से 1 है, और जो बीच की value है, hidden layer की, उसके लिए 0 value रहेगी, ठीक है, middle के लिए, so 10H function होगा लिया, ठीक है, जो कि modified ही था, थोड़ा सो sigmoid, अब last है जो है, RELU, जो इसको बोलता है, reactified linear unit activation function, सबसे जादा use होने वाला है, ठीक है, mostly globally use होने वाला function ह very, very, very important, okay, अब यहाँ पर ऐसा है कि negative value के लिए, इसका जो output होने वाला है, वो 0 होने वाला है, so negative input of RELU activation functions, intermediately become 0, इसका जो function है, वो क्या है भाई है, वो बता दो फिर, so जो इसका function है, वो है maximum of 0, x, क्या है, maximum of 0, x, maximum of 0, x, अगर x negative हो गया, ठीक है, इसमें दो situation बन सकती है, अब इदर जगा है नहीं, यहाँ पर बता देता हूँ, इसका जो function f of x is equals to maximum of 0, x, अब x पर depend हो सकती है, अगर x negative हो गया, so negative, देखो, अब भी समझाते हैं, इसमें, पैंचेंज करते हैं, मालो x की value negative minus 5 है, so minus 5 और 0 का max क्या होगा, minus 5 होगा, minus 5 और 0 का max क्या होगा, minus 5 नहीं होगा, 0 होगा न, minus 5 और 0 का max क्या होगा, 0 होगा, तो इस case में output अपने को 0 मिलने वाला है, and, अगर x की value positive ले ले 어떡 है अपन, इसको थोड़ा से raise करते है, अगर x की value positive ले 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 लेते हैं, x की value 5 ले लेते है, so क्या होगी 5 पे, अगर x की value 5 है, तो इन दोनों का max क्या होगा, 5 होगा, तो मतलब x अगर greater than 0 है तो उस case में आपको x ही मिल रहा है मतलब 5 ही मिल रहा है समझ गया तो अब यहाँ पर आप define कर सकते हो कि f of x क्या हो सकता है max of 0-x है इसका जो अगर आप function वापिस बनाना चाहो तो ऐसा बना सकते हो कि अगर जो negative value हुई negative value पर हमें output हमेशा 0 मिलेगा अगर जो value positive हुई यह equal 0 हुई तो output x मिलेगा रख के देख सकते हो max 0 का max करके देख सकते हो उसी से ही यह जो था ना इसी से ही अपन ने बना लिए definition से function ठीक है देख ओ पढ़के negative input में इसकी value 0 होती negative input जब आ रहा है जो value आ रही है तो इसका अब graph क्या बनेगा वह बदा दो graph काफी simple है यह xy curve है sorry curve नहीं coordinate यार बोल रहा हूँ xy coordinate है बहन का color change करता है जब x की value negative हो रही है तो हमें output के मिल रहा है अगर x की value positive हो रही है output के मिल रहा है x ही मिल रहा है रेलू function reactified linear unit activation function अपने आज इस वीडियो के अंदर activation function समझ लिया artificial neural network समझ लिया types of activation समाझ लिया लिखे 3 है बड़ अपने 4 समझेते है एक relu दूसरा 10H उससे पहले sigmoid sigmoid से पहले अपने threshold समझाता जो जो मैंने आज पढ़ाया है हो सकता है किसी बच्चे को नया लाद रहा हो बड़ येकीन मानो इसके notes बना लेना काफि ज़्यादा important questions है ठीक है so I think इस अभी बच्चे को clear हो गया होगा क्यों हम non-linear activation functions पढ़ रहे हैं why we can't study linear activation functions ठीक है ये आपको पता चल गया होगा एंड बाकी आपको बाई की चीज़ें भी clear ही हो गया होगी एंड किसी को प्यूट आउट है तो comment section में पूर सकता है ठीक है फिलाल में तो नेक्स वूडियो के साथ बाई